पूर्फ कप्तान महिंदर सिंग धोनी को तो आप जानते ही है और ये भी जानते होंगे कि वो किसी गेम से अगर सबसे ज्यादा प्यार करते हैं तो वो गेम है क्रिकेट लेकिन जब से धोनी ने अंतरास्ट्रे क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से सन्यास लिया है लगता है अब उनके फेवरिट गेम की जग है विडियो गेम ने ले ली है तब ही तो धोनी आजकल विडियो गेम के इतने लती हो गए है कि रात में सोते वक्त भी विडियो गेम के बारे में ही बात करते रहते हैं और ये गेम है PUBG और Call of Duty मैदान पर ताबर तोड चौक के छक्के लगाने वाले चेने सुपर किंग्स के कप्तान महिंदर सिंग धोनी आजकल ताबर तोड फाइरिंग कर रही है वो भी ऑनलाइन गेम PUBG में क्रिकेट के मैदान से दूर धोनी PUBG के इस कदर दिवाने हो गई है कि रात रात भर सिर्फ PUBG या Call of Duty गेम ही खेलते रहते हैं इन दोनों गेम्स की धोनी को किस कदर लत लगी है या आप उनकी पत्नी साक्षी धोनी के बयानों से समच सकते हैं जिन्होंने चार जुलाई को अपने शादी की साल गिरहा के मौके पर एक इंटर्व्यू में बताया कि धोनी इन दोनों गेम के किस कदर दिवाने हैं साक्षी धोनी रुफासमानी के साथ इंस्टेग्राम चैट में बताती हुई नजर आई आप जानते हैं माही का दिमाग हमेशा चलता रहता है उन्हें आराम नहीं मिलता इसलिए मैं सोचती हूँ कि जब वो Call of Duty या PUBG या कोई और वीडियो गेम खेल रही होते हैं तो इससे उन्हें अपना ध्यान कहीं और लगाने में मदद मिलती है जो कि अच्छी बात है साक्षी धूनी ने बताया PUBG अब मेरे बेड्रूम तक घुस गया है कई बाल मुझे लगता है कि वो मुझसे बात कर रही है लेकिन वो तो हेड़पोन लगा कर गेम खेलने में लगे रहते हैं आजकल तो वो रात में सोते हुए भी नीद में केवल PUBG के बारे में ही बात करते हैं साक्षी धूनी के इन बयानों से अब तो आप समझी गए होंगे कि धूनी Call of Duty और PUBG के किस कदर दिवाने हैं तो चलिए अब धूनी के इन दोनों फेवरिट गेम्स के बारे में भी आपको कुछ बता देते हैं देश में जब PUBG बैंड किया गया था तो Call of Duty को PUBG के विकल्प के तौर पर देखा जा रहा था ये एक मल्टि प्लेयर गेम है जिसे एक से ज्यादा प्लेयर्स खेल सकते हैं इसे अमेरिकी कमपनी Activision ने बनाया है 2019 में इसे Google Play Store पर लॉंच किया गया था इस गेम को एक साल के अंदर ही Google Play Store पर 100 मिलियन से ज्यादा लोगों ने डाउनलोड कर लिया था इस गेम के साइज की बात करें तो Google Play Store पर इस गेम का साइज 2GB है ये गेम मोबाइल यूजर्स के लिए लॉंच किया गया है अगर आप इसे खेलते हैं तो ये आपको बिलकुल PUBG की तरह लगेगा PUBG, PUBG का फुल फॉर्म है Player Unknowns Battleground ये एक action-based गेम है जिसे computer और smart phones दोनों में online खेला जा सकता है इस multiplayer गेम को Korean video game बनाने वाली company Bluehole ने बनाया है PUBG गेम को साल 2017 में पूरे दुनिया भर में लॉंच किया गया था इसे सबसे पहले Microsoft Windows के लिए लॉंच किया गया इतना popular हुआ कि इसके developers को इसके popularity को देखते हुए इसे Android और iOS के लिए भी लॉंच करना पड़ा इसे आप अकेले नहीं खेल सकते बल्कि आपको मिलकर दूसरे players के साथ खेलना पड़ता है जिससे ये गेम और भी रोचक बन जाता है झाल झाल